आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है कि यदि sine square y plus cos x y बराबर के हो तो dy बटा डी एक्स ज्ञात कीजिए, ठीक है? तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम दिए गए समीकरण को लिख लेते हैं। क्या दिया गया है? हमें दिया गया है sine square y plus cos x y बराबर के। इसको यहाँ पर हम क्या करते हैं, समीकरण एक मान लेते हैं। और अब dy बटा डी एक्स का मान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर समीकरण एक का x के सापेक्ष अवकलन करेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, समीकरण एक का x के सापेक्ष x के सापेक्ष अवकलन करने पर अवकलन करने पर देखिए हमें क्या मिलता है। तो अब देखिए यहाँ पर साइन स्क्वायर y का अवकलन करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर अवकलन का देखिए कौन से सूत्र का उपयोग करेंगे। तो यदि हमें x की घात n का अवकलन करना होता है तब इसका क्या मान आता है, n इंटू एक्स की घात n माइनस एक, ठीक है। तो हम देखिए इसी सूत्र का उपयोग करेंगे। इसको हम क्या लिख सकते हैं, साइन y की घात दो लिख सकते हैं, ठीक है। और जब इसका x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तब हमें क्या मिलेगा, दो साइन वाई। देखिए दो यहाँ पर गुणे में आ गया और साइन वाई दो में से एक घटाएंगे तो एक, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, साइन वाई लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम फिर से क्या करेंगे, साइन वाई का अवकलन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, कॉस वाई मिलेगा। और जब y का x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो dy बटा डी एक्स मिलेगा, ठीक है। फिर अब क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस कॉस वाई का अवकलन करेंगे। तो देखिए उस कॉस एक्स वाई का अवकलन करने के लिए सबसे पहले देखिए हम किस प्रकार करेंगे। सबसे पहले हम यदि यहाँ पर एक्स वाई को कॉस एक्स मान ले तब इसका अवकलन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, माइनस का साइन एक्स मिलेगा। तो इसी प्रकार इसका अवकलन करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, माइनस का साइन एक्स वाई मिलेगा। और अब एक्स वाई का अवकलन करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर अवकलन के गुणनफल नियम का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो अवकलन का गुणनफल नियम किस प्रकार होता है, देखिए यदि हमें दो फलन दिए गए हैं u इंटू we गुणे में, और उदाहरण के लिए हमें इनका x के सापेक्ष अवकलन करना हो तो किस प्रकार करेंगे, सबसे पहले फलन u का अवकलन करेंगे तो क्या मिलेगा, du बटा डी एक्स मिलेगा और गुणा कर देंगे v से, प्लस अब u को इसी प्रकार लिखेंगे और dv बटा डी एक्स से गुणा कर देंगे, ठीक है, यानी v के अवकलन से। तो इस प्रकार हम अवकलन के गुणनफल नियम में वो तो इस प्रकार हम अवकलन के गुणनफल नियम में अवकलन करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसी विधि का उपयोग करेंगे तो सबसे पहले x और इंटू एक्स इंटू वाई है तो x का यहाँ पर अवकलन करेंगे तो क्या मिलेगा, एक, और फिर क्या करेंगे, y का गुणा कर देंगे, प्लस अब x को इसी प्रकार लिखेंगे और y का अवकलन अवकलन से गुणा कर देंगे, यानी dy बटा डी एक्स से, ठीक है, बराबर यहाँ पर देखिए k यहाँ पर एक अचर पद है तो इसका अवकलन करने पर हमें क्या मिलेगा, शून्य। तो देखिए हमें यहाँ पर क्या मिलता है, हमारे पास आ गया है दो sine y into cos y. तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, सर्वसमीकरण का उपयोग कर सकते हैं। तो दो Sine x into cos x, इसका मान किसके बराबर लिख सकते हैं? इसका मान बराबर होता है साइन दो एक्स के, ठीक है। तो हम इसके स्थान पर क्या लिख सकते हैं? दो साइन साइन दो वाई लिख सकते हैं, ठीक है। ये किसके बराबर हो गया? साइन दो एक्स के बराबर हो, हो गया। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं? साइन दो वाई इंटू डी वाई बटा डी एक्स, ठीक है, माइनस यहाँ पर देखिए क्या आ गया, साइन एक्स वाई और इंटू ये कितना हो गया, y plus x d y बटा डी एक्स, ठीक है, बराबर शून्य। और देखिए हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पर साइन एक्स वाई का यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर गुणा कर देंगे, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, साइन दो वाई इंटू डी वाई बटा डी एक्स, ठीक है, minus sine x y into y हो गया, और यहाँ पर आ गया minus sine x y into x d y बटा डी एक्स बराबर शून्य। अब हम क्या कर सकते हैं, डी वाई बटा डी एक्स के पद को एक साथ लिख लेते हैं और डी वाई बटा डी एक्स को कॉमन कर लेते हैं। तो डी वाई बटा जब डी एक्स कॉमन करेंगे हमें क्या मिलेगा, ब्रैकेट के अंदर साइन दो वाई मिलेगा यहाँ पर और माइनस का एक्स साइन एक्स वाई मिलेगा, ठीक है, बराबर यहाँ पर देखिए sine y into sine x y को हम क्या करेंगे, दाएं पक्ष में ले जाएंगे, तो क्या बन जाएगा, क्या लिख सकते हैं, y into sine x y, ये लिख सकते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से हमारे पास देखिए dy बटा डी एक्स का मान क्या आ जाएगा, इसको यहाँ पे जब दाएं पक्ष में ले आएंगे तब हमारे पास क्या आ जाएगा, dy बटा डी एक्स बराबर क्या मिलेगा हमें, y साइन एक्स वाई बटा कितना आ जाएगा, साइन दो y minus x into sine x y, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास हमारे प्रश्न का अभिष्ट उत्तर आ गया, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।